दूसरी कक्षा के बच्चों, चलिए आज फिर हम एक कविता पढ़ते हैं। बच्चों, आपकी जो कविता है, उस कविता का नाम है हाँ जी, ना जी। क्या नाम है? कविता का नाम है हाँ जी और ना जी। वाह, बहुत रोचक नाम है। और ये कविता है कहाँ? ये कविता आपके हिंदी पाठ्य पुस्तक के पाठ नंबर बारह पर है है ना? यानी कि पाठ संख्या ट्वेल्व, वन टू ट्वेल्व, है ना? बारह पे है ये पाठ। और पेज नंबर यदि देखना है बच्चों तो ये कविता आपके पेज नंबर चौसठ पे है। देखिए यहाँ पे पेज नंबर चौसठ है ना? तो पेज नंबर चौसठ को अभी खोलना है और एक नई कविता से आपका हम परिचय करवाते हैं। तो चलिए हम लोग देखें कि इस कविता में क्या है, कौन सी नई चीज है और ये कविता कितना रोचक है। चलिए अब हम लोग इसके बारे में जानते हैं, ठीक है बच्चों? यह देखिए, ये है आपकी हिंदी पाठ्य पुस्तक जिसका नाम है झिलमिल, है ना? आपके जो आपके लिए हिंदी की जो पाठ्य पुस्तक तैयार की गई है उसका नाम है झिलमिल, है ना? देखिए इसके नीचे लिखा हुआ है दूसरी कक्षा के लिए हिंदी की पाठ्य पुस्तक। तो इसी पाठ्य पुस्तक से हम लोग पेज नंबर चौसठ पे जो कविता है उस कविता को हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है? अब हम लोग देखते हैं कि कविता की पंक्तियों में क्या लिखा हुआ है। चलिए, क्या तुम कपड़े पहनते हो? क्या तुम कपड़े पहनते हो? हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ। क्या तुम कपड़े पहनते हो? हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ। क्या तुम कपड़े धोते भी हो? ना जी, ना जी, ना जी, ना। पहनने की हाँ, धोने की ना, ऐसे कैसे चले जहां, है ना? बच्चों चलिए फिर से पढ़ते हैं, है ना? क्या तुम कपड़े पहनते हो? हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ। क्या तुम कपड़े धोते भी हो? ना जी, ना जी, ना जी, ना। पहनने की हाँ, धोने की ना, ऐसे कैसे चले जहां। जहां माने दुनिया, है ना?
इसका मतलब ये है कि आप कपड़े तो पहनते हैं और कपड़े पहनने के लिए आप बोलते हैं हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ, तीन बार आप, चार बार आप बोल रहे हैं कि हाँ हम पहनते हैं, हाँ हम पहनते हैं, हाँ हम पहनते हैं, हाँ हम पहनते हैं। लेकिन क्या आप कपड़े धोते हैं? नहीं धोते। वो भी आप बार बार बोल रहे हैं ना जी ना जी ना जी ना, है ना? चार बार आप बोल रहे हैं कि कपड़े नहीं धोते हैं। तो पहनने की हाँ, धोने की ना, ऐसे कैसे चले जहां। तो यदि आप कपड़े सिर्फ पहनेंगे और धोएंगे नहीं, है ना, कपड़े सिर्फ पहनेंगे, है ना, देखिए ये बच्चा कपड़ा पहन रहा है, है ना, और कपड़ा यदि आप धोएंगे नहीं, कपड़ा कौन धोएगा? आपकी मम्मी धोएगी, माँ धोएगी, दीदी धोएगी, कौन धोएगा, है ना? तो कपड़ा आपको अपने धुलने भी, अपने साफ करने भी तो सीखना होगा बच्चों। देखिए यहाँ श्रम का महत्व बताया गया, मेहनत क्या चीज है वो बताया गया है। क्या तुम कपड़े पहनते हो? हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ। क्या तुम कपड़े धोते भी हो? ना जी ना जी ना जी ना। पहनने की हाँ, धोने की ना, ऐसे कैसे चले जहां। जहां मने दुनिया, जिसको जहान भी बोलते हैं, है ना। तो इसका मतलब ये हुआ, कविता तो याद करना है बच्चों आप लोगों को, कविता ऐसे ही याद कीजिएगा। देखिए, क्या तुम कपड़े पहनते हो? हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ। क्या तुम कपड़े धोते भी हो? ना जी ना जी ना जी ना। पहनने की हाँ, धोने की ना, ऐसे कैसे चले जहां। देखिए यहाँ पे ये ये बच्चा जो है ये कपड़े को साफ कर रहा है, है ना। कपड़ा साफ करना बहुत अच्छी बात है। अपने कपड़े तो खुद ही साफ करने चाहिए हर किसी को, है ना। सिर्फ कपड़ा पहनने से नहीं होता है, कपड़ा को आप साफ कीजिएगा ना तो कपड़ा कपड़े को आप ज्यादा गंदा करना पसंद भी नहीं करेंगे, क्योंकि आपको पता है कि कपड़े तो फिर आप ही को साफ करने हैं, है ना। तो आगे देखते हैं कविता की पंक्तियों में क्या है बच्चों। बच्चों देखो एक और यहाँ पे तस्वीर है, एक बच्ची बैठी हुई है, है ना। और बच्ची बैठ के क्या कर रही है? तवे पे लगता है रोटी पक रहा है, है ना। और एक लकड़ी चूल्हा है जैसा गांव में होता है, है ना। हमारे गांव में तो आज भी ऐसे ही खाना पकता है ज्यादातर, है ना। तो देखिए अब आगे की पंक्तियों में क्या है। क्या तुम खाना खाते हो? हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ। क्या तुम खाना पकाते भी हो? ना जी ना जी ना जी ना। खाने की हाँ, पकाने की ना, ऐसे कैसे चले जहां।
देखिए, फिर वही बात, जैसे कपड़ा पहनना और कपड़ा धोना, है ना, ये दो, दोनों अलग अलग चीज़ें हैं। उसी तरह से, क्या तुम खाना खाते हो? हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ। क्या तुम खाना पकाते भी हो? ना जी ना जी ना जी, ना। खाने की हाँ पकाने की ना, ऐसे कैसे चले जहाँ। देखिए बच्चों, ये नहीं कहा जा रहा है ना कि आप सारा खाना पकाइए, लेकिन आप खाना पकाने में अपनी अपनी माता का, अपनी माँ का, अपनी बड़ी दीदी का, भैया का, जो भी है घर में, उनको आप सहयोग तो कर सकते हैं छोटे मोटे काम तो कर दे सकते हैं, है ना। खाना बनाने में सहयोग यदि आप करेंगे तो आपको खाना और रुचिकर लगेगा, उसको वो खाने में आपको और अच्छा लगेगा, है ना। और मान लीजिए बड़े होकर के आप किसी हॉस्टल में जाते हैं, है ना, और वहाँ पे आपको खाना जो है कुछ बनाना पड़ जाए तो यदि आप नहीं बना पाएँगे बच्चों तो वहाँ वहीं का खाना फिर आपको खाना पड़ेगा, है ना। और कभी आप अकेले पड़ जाएँगे तो आपको कौन बना कर देगा खाना? इसलिए खाना भी कुछ कुछ बनाने हम लोगों को सीखना चाहिए, है ना। तो चलिए फिर से एक बार इसको राइमिंग से हम लोग इसको गाते हैं, लय से गाते हैं। क्या तुम खाना खाते हो? हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ। क्या तुम खाना पकाते भी हो? ना जी ना जी ना जी ना। खाने की हाँ पकाने की ना, ऐसे कैसे चले जहाँ। जहाँ मने दुनिया, दुनिया ऐसे कैसे चलेगा? खाने में हाँ कहोगे और पकाने में ना कहोगे तो ऐसे कैसे जहान, ऐसे कैसे दुनिया चलेगी? चलिए इस कविता को हम लोग फिर शुरू से देखते हैं। बच्चों देखिए, पाठ संख्या बारह पे आपकी कविता का नाम है हाँ जी ना जी। हाँ जी ना जी माने हाँ जी भी और ना जी भी, है ना। तो देखिए यहाँ पे, यहाँ पे लिखा हुआ है हाँ जी ना जी, है ना। अब यहाँ पे देखो, क्या तुम कपड़े पहनते हो? हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ। क्या तुम कपड़े धोते भी हो? ना जी ना जी ना जी ना। पहनने की हाँ, धोने की ना, ऐसे कैसे चले जहां। अब आगे बढ़ते हैं। क्या तुम खाना खाते हो? हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ। क्या तुम खाना पकाते भी हो? ना जी ना जी ना जी ना। खाने की हाँ, पकाने की ना, ऐसे कैसे चले जहां। तो कविता कैसी लगी बच्चों? इस कविता को आपको याद करना होगा, है ना। तो उसी लय के साथ गाना होगा जैसे मैंने आपको गाकर सुनाया है। फिर से एक बार सुनिए, चलिए। कविता का नाम हाँ जी ना जी, है ना। क्या तुम कपड़े पहनते हो? हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ। क्या तुम कपड़े धोते भी हो? ना जी ना जी ना जी ना। पहनने की हाँ, धोने की ना, ऐसे कैसे चले जहां। क्या तुम खाना खाते हो? हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ। क्या तुम खाना पकाते भी हो? ना जी ना जी ना जी ना। खाने की हाँ, पकाने की ना, ऐसे कैसे चले जहां।
बच्चों, इसमें ढेर सारे आगे प्रश्न भी हैं, है ना? तो इस वीडियो में मैं सिर्फ कविता और जो है इसको लय से गाना, इसी को मैं शामिल करता हूं। और थोड़ा बहुत आपको मैं बता दे रहा हूं कि बच्चों, आप लोग मेहनत के महत्व को समझिए, मेहनत क्या चीज है उसको समझिए। सिर्फ कपड़ा पहनना और सिर्फ भोजन कर लेना और कपड़े पहनने में सफाई खुद नहीं करना और भोजन पकाने में थोड़ा भी सहयोग नहीं करना, ये गलत चीज है। उसी तरह से घर के किसी भी काम में बच्चों, यदि आप कहते हैं कि नहीं मुझे मन नहीं लगता, मैं नहीं करूंगा, ये काम तो माँ करेगी, ये काम तो पापा करेंगे, ये काम तो भैया करेंगे, ये काम तो दीदी करेगी, तो ये गलत बात है। काम सबको मिलजुल कर करना चाहिए। तो इस कविता से हमें यही शिक्षा मिलती है कि हम लोगों को सब काम मिलजुल कर करना चाहिए और बचपन से ही घर के कामों में साथ भी देना चाहिए। घर के काम में, खेती बाड़ी के काम में जब हम लोग हाथ बटाते हैं तो हमें बहुत कुछ और भी ज्ञान होता है और हम लोग नई नई चीजें भी सीखते हैं और अपने ऊपर हमारा विश्वास भी बढ़ता है। कोई भी काम हम लोगों को करना अच्छा लगता है तब, है ना? तो चलिए, ये कविता हमने आपको सुना दी और इस कविता के महत्व के बारे में भी आपको बता दिया। इस कविता से क्या शिक्षा मिली वो भी मैंने बता दिया। तो यहीं पे मैं इस वीडियो को समाप्त करता हूं। अगले वीडियो में आप लोगों को मैं बताऊंगा इसके प्रश्न उत्तर के बारे में। ठीक है बच्चों।